वीडियो देखनी से पहले हेड़ फौन का प्रियोग जरूर के अज की इस वीडियो में हम बताने वालें आपको कि आप 15 से बीस साल की लडकी कह सकते हो कैसे उसे सट कर सकते हो और आसान सी भासा में आप लोगों की कहते हैं कैसे उसे पटा सकते हो जी हाँ क्योंकि आज किस वीडियो में आपको मैं यही चीज़ बताने वाल हूँ फ्रेंड कि आप इन एस की लड़की को ऐसे impress कर सकते हो वह वह चंद मिंटों में इन टाइब की लड़की को पटाना केतना जादा आसान होता अगर आप ये प्रोसेसर को सही तरीके से फॉलो करते हो मगर इन सब से हटके आज भाई का जनम दिन है तो भाई लोग आप सभी लोगों का मुझे विसेश सीए और मुझे जानना है कि कितने लोग मुझे से प्यार करते हैं तो प्लीस यार कमेंट बॉक्स में मुझे भी हैपी बर्डे नाम लिख कर विस जरूर करियेगा भाई क्योंकि आज आपका भाई बहुत खुस है तो प्लीस भाई विस कर देना ठीक है तो हम फ्रेंड हम आज बात करने वाले हैं कि कैसे 15-20 साल के लड़की को हम इंप्रेस कर सकते हैं चंद मिन्टों में और कैसे उसे अपनी गल्फर्ण भी बना सकते हैं यह सारी प्रोसेसर फ्रेंड आज की इस वीडियो में हम आपको मैं एक्स्प्लेइन करके समझाने वाला जाते हैं जिसमें खास पॉइंट रमबर वन एन फ्रेंड इस टैप की लड़की को इंप्रेस करने के लिए आपको कैसे प्रोसेसर रखने चाहिए आप जरा यह समझ लेगा क्या आपको पता है फ्रेंड 14 से 20 साल के लड़की किस टैप के लड़कों से बहुत ही जल्दी इंप्रेस होती है किस टैप के लड़के इन्हें पटा लेते हैं जो बॉइज अपने आपके रिस्पॉन्सबिल्टी ले सकते हो जिनको बोलने का सही तरीका पता हो और कहीं भी कि वह जल्दी हार ना मानते हो इंच टैप के लड़कों से बहुत ही जल्दी ये 15 से 20 साल के लड़की इंप्रेस हो जाती है अब आप वो लोगे सर इसमें लॉजिक क्या है देखो भाई अकसर ऐसा होता है कि जब आप दोनों के बीच में रेलेसेंसिप चल रही होती है अब उसे पता होता है कि लड़का तो वैसे भी कुछ नहीं बोलने वाला बेस्ती में और हो जाएगी और तो और जो मेरी रिस्पॉंसबिल्टी थी या जो मेरे रिस्पेक्ट थी गलियों में या फिर महले में जो भी था ये सब कम होने लग जाएगा इसके चलते फ्रेंड इस जल्दी नहीं होने वाली होती है जिस लड़की को बोलने का सही तरीका नहीं पता जो बंदा रिस्पॉंसबिल्टी नहीं दिखाता हो तो अगर फ्रेंड आपको इस टैप की लड़की इंप्रास करने है वाके में इंप्रास करने है तो आपको ये शो करवाना पड़ेगा क कि आप सामने वाले को protection दे सकते हो, आप सामने वाले को safe feel करवा सकते हो, तभी friend आप दो उनके relationship चल पाएगी, और वो लड़की आप से impressed भी होना चाहेगी, और आप इसको किस तरीके से आप show कर सकते हो भाई, ये बात तो मैंने बहुत सी वीडियों बताएगी, कैसे आप किसी इस style के लड़किया होती है, friend ये जालतरना अपने से बाहर के इलाकों में लड़के ढूंती है, अपने से बाहर के लड़कों में लड़कों से impressed होती है, अब इसका logic क्या है और six sense क्या है, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, और होता क्या है कि अगर आपके friend circle बैटर नहीं और कितने तो popular दोस्त आपके ऐसे होते हैं, जो भाई आपका नाम लेके उसे छेडने लग जाते हैं, जिसके चलते हैं लड़की बहुती ज्यादा embarrassed फील करती है, और लड़की कभी अपने महले के लड़कों पर trust नहीं होता है, तो भाई अगर आप ये चाहते हो कि वो लड दो बंदी के लिए, नहीं, ऐसा कुछ रायन नहीं दे रहा है, क्योंकि friend बहुत important दोस्ते हैं, ठीक है, ये बात समझ लेना, तो बस आपको ये करना है कि अपना friend circle friend उसके सामने कुछ ऐसा सो करवाना है कि आपका nature भी बहुत अच्छा है, और आपका friend circle भी बहुत ही इसे बाते करिए, लड़की वापिस से वैसा भाव देना, वैसा लाइन देना, इस्टार्ट कर देगी, ठीक है भाई, इतना सा प्रोसेजर फॉलो जरूर करिएगा, बात करते पर नहीं, तीसरे point की, अगर आपको 15-20 साल की लड़की को impress करना है friend, तो अपने दम पर उसे impress क करने की कोसिस क्या करो भाई, अगर आपकी ये थिंकिंग है कि भाई, अगर मैं उस लड़की को propose करने के लिए, किसी अपने friend का साहर हलूँगा, या फिर message कर दूँगा, propose या फिर ऐसा कुछ करूँगा, तो भाई, लड़की कते भी आपसे impress नहीं होने वाली है, आपको ये बात जानना इसलिए जरूरी है, क्योंकि इसके चलते कई हद तक आपका proposal reject भी होता है, कई हद तक आप accept नहीं होते हो, किसी के भी relationship में आने से पहले, तो भाई, ये बात आपके लिए जानना बहुत important है, और ये बात मैं प्रस्नलिन आपको इसलिए requirement करता हूं, क्योंकि कई बार मेरे दोस्त आ रहे है, क्यों उससे मना किया गया, क्यों ऐसा हो गया, वह भी मैं आपको clearly इस video में समझा दूँगा, explain करके, भाई, जब वो लड़की आपको अपने दम पर, अपने mind से line दे दिया, तो फ्रेंट आप भी अपने mind लगाईए, लड़की कभी भी करवाना है, तो अपने दिमाग का इस्तमाल करो भाई, कि आपने जिसके जरीए उससे बोला है, कि आप तुझे पता है, मुस लड़की को बहुत like करता हूँ, थोड़ी मेरी बात चलाना, अब वो लड़की क्या guarantee आगे चल के आपकी बातों को नमा की मिर्च मसाला लगा के ना फैलाएगी, इसके चलते लड़की को proposal reject करने का नोबत आ जाता है, अगर आपने किसी के थुरू या फिर किसी के वज़े से आपने उसको message किया या फिर बोला कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तो लड़की वहाँ भी मना करती है, कि लड़के में इतनी भी हिम्मत नही कैसे के, अरे भाई लड़की के सर पे सिंग तो है नि जो तुम्हें मार देगी, जाइड सी बात है, पसंद होगे तो हाँ बोलेगे और ना पसंद होगे, तो मना कर देगी, बस ये लॉजिक आपको समझने में सालो लोग जाते हैं, जिसके चलते आप आप आज भी सिंगल ह और एक सबसे बड़ा कोजिशन, जो कि मेरे इंस्टागराम पर आप कई बार मुझसे पूछते हो, कि सर ये जो 15-20 साल के लड़की होती है, ये किस टैप के लड़कों को ज्यादा पसंद करते है, किस टैप के इसके रिक्वाइन्मेंट होती है, तो भाई, एक बास सुनो, ह अगर मैं किसी प्रॉब्लम में फस जाती हूं, तो ये बंदा मुझे असानी से निकाल देगा, तो भाई, ये बात अपने माइंड में बैठा लो, कि उससे फ्रेंट 2-3 साल आप बड़े होने चाहिए, तभी आपसे इंप्राइस होगी, और फ्रेंट इंप्राइस करने के भी आपको जुरूत नहीं, वो खुद बे खुद आपको लाइन देखी, क्योंकि इन लड़कियों की ऐसी ही चोइस होती है, मैं यहाँ पर आपको एक एक ग्जैम्पल देता हूं, कि लड़की की ऐसे 18 साथ, तो लड़की की जानते हो चोइस क्या होगी, 21 साल का लड़का ह नहीं जाना हो गया, वहाँ तो पैसे लगए, मालनों आप दोने को किसी कैंटेन में बैठ की काफी भीना हो, वहाँ तो पैसे होगे, मैं यह मेंटेर को लेकर पैसे आपको समझा रहा हूं, ठीक है, तो यह पुइंट आपको ले जानना है, यह दो पुइंट बहुत कि जिकर 15-20 साल के लड़की को कोई लड़का पसंद आया तो वो किस तरीके के साइन देती है क्योंकि ये बात जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है न तभी आप समझ पाओगी कि वो लड़की मुझे में इंटरेस्टेड है या नहीं वो लड़की मुझे से प्यार करती ह देखो भाई इस टाइप की लड़की आपसे फ्रैंकली आकर बात नहीं करने वाली हर बार आपके साथ हैंडशेक नहीं करने वाली हर बार आपको ये चीज का दिलासा नहीं देने वाली कि यार मैं आपके साथ खरियो मैं आपसे बात करना चाहतु है ऐसा कुछ वो साइन न आपको उसी टैम पे उसी रास्ते से होकर गुजरना है, एक से दो बार और उसका रियक्शन चेक करना है, क्या वो लड़की नर्वस हो गई, क्या वो लड़की घबरा गई, क्या वो इस लड़की की आँखे तक नहीं उठी है, और जब मैं वहां से चला जाओ, तो यह लड़ मैं होई नहीं, आपको जानती नहीं है, तो फ्रंटी, इस साइन के बेसिक पर आप यह बात स्योर कर सकते हो, क्या लड़की आप में फुल टू इंट्रेस्टेट है लड़की आपको पसंद करती है, और इस तरीके से आप उसे इंप्रैस भी कर सकते हो, तो आज की इस वीड आप इस टिक को आजमा सकते हो, अब वीडियो कैसे लगी दिखने में मुझे जरूर पताएगा, मगर भाई मुझे विस्ट जरूर करना है, ठीक है, अब इसकी स्पेलिंग तो आपको पता ही होगी भाई, तो विस्ट जरूर करना भाई, क्यों मुझे इंत्यार रहेगा, वीडियो कैसे लगी दिखने में मुझे बताना, दुडियो पर करना, एक लाइक अपनी तरफ से चैनल पर नए हो, तो सस्क्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन कॉल पर ब्रैस कर देना, और दोस्ट जरूर करेगा अगर आपको ये बात एजुकेशन वाली लगी हो तो, थ